अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? तो आज जो मैं आपसे रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ वो आपको देखने से ही बहुत टेम्पटिंग लग रही होगी और अगर आपने इसे ट्राई कर लिया तो आप तमाम Pasta को भूल जाएंगे। And excuse for my voice, और आज मेरा थोड़ा गला भी ख़राब है, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों के लिए वीडियो अपलोड करने के लिए वॉइस ओवर कर रही हूँ, तो प्लीज़ इस पे एक लाइक और Subscribe ज़रूर बनता है। तो चलिए इस क्रीमी क्रीमी और यमी से Cheesy Pasta को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक यहाँ पर पैन में तीन से चार ग्लास पानी ऐड किया है। Pasta ऐड करूँगी मैं इसमें तकरीबन एक कप, एक कप से थोड़ा सा मैंने ऊपर ऐड किया था, और आप कोई भी इसकी शेप यूज़ कर सकते हैं जो भी आपको पसंद हो। तो बस जैसे ही पानी बॉइलिंग पॉइंट पर आया तो मैंने इसमें Pasta ऐड कर दिया था और अब मैं इसे आठ से दस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे कुक कर लूँगी और अच्छी तरह से मैंने इसे स्टर कर दिया है। और अब जैसे ही सात से आठ मिनट के लिए Pasta बॉईल हो गया तो मैं इसमें से तकरीबन एक कप के करीब पानी निकाल लूँगी। ये हम इसकी सॉस में यूज़ करेंगे। और बस अभी के लिए हम इस पानी को साइड पे रख देते हैं और फिर Pasta को हम छान लेंगे। तो Pasta को मैंने छन्नी में छान लिया है और फिर मैंने इसके ऊपर से कोल्ड वाटर भी गुजार लिया है। और अब मैं इसके ऊपर one tablespoon oil add करके और इसे साइड पे रख रही हूँ। और अब हम इसका नेक्स्ट स्टेप करते हैं। तो यहाँ पर मैंने तीन से चार गार्लिक के जवे ले लिए हैं, यानी कि लहसुन के जवे, और इन्हें मैं फाइनली चॉप कर लूँगी। और साथ ही मैं एक मीडियम साइज़ की प्याज को भी बिल्कुल फाइनली चॉप कर लूँगी। और साथ ही मैं आपको एक टिप दे दूँ कि जब भी आप ऑमलेट कटिंग में प्याज को कट करें तो इसके रूट्स वाला पार्ट शुरू में मत काटें, आपको बहुत इजी रहेगा, ये उधर उधर नहीं होगा। तो बस कटिंग हमारी हो चुकी है और अब हम नेक्स्ट स्टेप करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पैन में one tablespoon oil add किया है और अब जो मैंने लहसुन चॉप करके साइड पे रखा था वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ और हल्का सा मैं इसे स्टर करूँगी। और बस जैसे ही ये सौटे हो जाएगा तो मैं इसमें जो हमने ऑमलेट कट करके प्याज रखी थी ना वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। और प्याज को भी मैं दो से तीन मिनट के लिए स्टर फ्राई करूँगी अच्छी तरह से। और बिलीव मी, ये Pasta आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, it's a must try recipe. और बग़ैर किसी चिकन या फिर मीट के और किसी भी स्पेशल वेजिटेबल के ये इतना यमी और क्रीमी सा बन के रेडी होता है कि बस आपने ये रेसिपी तो ज़रूर ट्राई करनी है। और सबसे बड़ी बात यह कि ये फ़ौरन ही झटपट दस मिनट में बन के रेडी हो जाता है। और अब मैं तकरीबन हाफ कप इसमें टोमेटो प्यूरी ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास टोमेटो प्यूरी अवेलेबल ना हो तो आप तीन से चार मीडियम साइज़ के टमाटर को ब्लेंड करके वो इसमें ऐड कर दें। और अब तीन से चार मिनट हम इसे कुक करेंगे ताकि इसका जो भी कच्चापन है वो ख़त्म हो जाएगा। और फिर हम इसमें कुछ सीजनिंग करते हैं।
सॉल्ट ऐड करूँगी मैं हाफ़ टी स्पून या क्वार्टर टी स्पून, या आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं according to taste. Red chilli flakes यानी कि कुटी हुई मिर्च ऐड करूँगी वन टीस्पून और टू टीस्पून या आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं red chilli powder. Black pepper powder जाएगी इसमें तकरीबन क्वार्टर टी स्पून और ये बहुत ही स्पाइसी सी बन के रेडी होती है, तो आप कम या ज़्यादा एडजस्ट कर सकते हैं। और अच्छी तरह से स्टर करने के बाद मैं जो हमने Pasta का पानी रिज़र्व करके रखा था, निकाल के रखा था साइड पे, वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। और ये पास्ते का पानी कॉर्नफ्लोर की तरह काम करेगा और ये काफ़ी थिक हो जाएगा। और अब मैं इसमें कुछ चीज़ें ऐड करूँगी। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले इसमें तकरीबन हाफ़ कप दूध ऐड कर रही हूँ और दूध ऐड करने के बाद मैं इसमें तकरीबन half cup cooking cream add कर रही हूँ। अगर आपके पास Cooking क्रीम अवेलेबल ना हो तो आप घर की मलाई को अच्छी तरह से बीट करके वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं, तीन से चार टेबल स्पून। तो बस क्रीम को मैंने एक से दो मिनट के लिए कुक कर लिया है मीडियम फ्लेम पे। और अब मैं कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट से इंग्रेडिएंट ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं two teaspoon chicken powder add कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो आप इसकी जगह चिकन क्यूब भी ऐड कर सकते हैं। और क्योंकि हमने चिकन बिल्कुल भी यूज़ नहीं की है इसलिए चिकन पाउडर बहुत ही इम्पॉर्टेंट स्टेप है। और अब साथ ही मैं इसमें Pasta ऐड कर रही हूँ। और वीडियो को आपने अभी स्किप बिल्कुल नहीं करना है क्योंकि अभी हम एक और भी इंग्रेडिएंट इसमें ऐड करने वाले हैं, तो वो इंग्रेडिएंट हमें बिल्कुल लास्ट में ही ऐड करना है, अदरवाइज़ वो अपना कड़वापन इसमें रिलीज़ कर देगा। तो यहाँ पर मैं इसको अच्छा सा स्टर कर रही हूँ और फिर देखिए कितनी ज़बरदस्त सी लग रही है इस स्टेप पे। अगर आपको ये वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को भी प्लीज़ Subscribe कीजिएगा। ये मेरी आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है। प्रोसेस चीज़ ऐड कर रही हूँ मैं इसमें तकरीबन दो टेबल स्पून, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू टेस्ट। और अब मैं इसमें ऑरिगनो ऐड करूँगी तकरीबन दो से तीन पिंच। और अब आखिर में मैं बिल्कुल वन टेबल स्पून इसमें बटर ऐड कर दूँगी। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और ये देखिए हमारा विदाउट एनी चिकन बहुत ही Cheesy सा और बटरी सा हमारा Pasta बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। और आपने ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है। और ये तमाम इतनी सिंपल सी इंग्रेडिएंट है कि आपके किचन में हर वक्त मौजूद ही होंगी, तो बस आप भी जाएं और जल्दी जल्दी बनाएं और इसे एंजॉय करें। और मैं इसे सर्व करके दिखाती हूँ। और ये बहुत ही यमी सा और Cheesy सा Pasta रेडी हो चुका है। और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो please subscribe to my channel and I will see you in my next video. अल्लाह हाफिज़।